स्टूडेंट्स गुड मॉर्निंग आज हम B part first sociology paper first के अंतर्गत topic Hindu marriage as a sacrament अर्थात हिंदू विवाह एक धार्मिक संस्कार के अंतर्गत दो टॉपिक हैं, दो मेन पॉइंट्स हैं। Nature of Hindu marriage Hindu विवाह की प्रकृति या विशेषताओं के बारे में हमने इसके पूर्व वीडियो में चर्चा की थी। आज हम एक नया points forms of Hindu marriage अर्थात हिंदू विवाह के स्वरूप के बारे में चर्चा करेंगे। इन दोनों पॉइंट्स पर एग्ज़ाम में बड़े क्वेश्चन और लॉन्ग टाइप क्वेश्चन और शॉर्ट टाइप क्वेश्चन दोनों प्रकार के पूछे जाने की संभावना रहती है। तो आज हम फॉर्म्स ऑफ़ हिंदू मैरिज अर्थात हिंदू विवाह के कितने स्वरूप हैं उसके बारे में चर्चा करेंगे। तो विवाह के स्वरूप से हमारा तात्पर्य यह है कि विवाह बंधन में बंधने की विभिन्न विधियाँ कौन सी हैं। मनुस्मृति में बताए गए हिंदू विवाह के प्रमुख आठ स्वरूप या आठ विधियाँ हैं। पहला, ब्रह्मा विवाह। ये विवाह सभी प्रकार के विवाहों में श्रेष्ठ माना गया है। मनु ने ब्रह्मा विवाह को परिभाषित करते हुए लिखा है कि वेदों के ज्ञाता शीलवान वर को स्वयं बुलाकर वस्त्र एवं आभूषण आदि से सुसज्जित कर पूजा एवं धार्मिक विधि से कन्यादान प्रदान करना ही ब्रह्मा विवाह है। इसी प्रकार यागवक याज्ञवल्क्य ने लिखा है कि ब्रह्मा विवाह उसको कहते हैं जिसमें वर को बुलाकर अपनी शक्ति के अनुसार, अपनी क्षमता के अनुसार अलंकारों से अलंकृत कर कन्यादान दिया जाता है। ऐसे विवाह से उत्पन्न पुत्र 21 पीढ़ियों को पवित्र करने वाला होता है। दैव विवाह नेक्स्ट टाइप का है। गौतम एवं याज्ञवल्क्य ने दैव विवाह के लक्षण का उल्लेख इस प्रकार किया है। वेदों में दक्षिणा देने के समय वह यज्ञ कराने वाले पुरोहित को अलंकारों से सुसज्जित कन्यादान ही दैव विवाह है। मनु का विचार है कि सदकर्म में लगे पुरोहित को जब वस्त्र और आभूषणों से सुसज्जित कन्या दी जाती है तो वह इसे दैव विवाह कहते हैं। प्राचीन समय में यज्ञ और धार्मिक अनुष्ठानों का अधिक महत्व था, जो ऋषि अथवा पुरोहित इन पवित्र धार्मिक कार्यों को संपन्न कराता। यजमान उससे अपनी कन्या का विवाह कर देता था। वर्तमान समय में इस प्रकार के विवाह नहीं पाए जाते। दैव विवाह वैदिक यज्ञों के साथ साथ विलुप्त से हो गए हैं। नेक्स्ट पॉइंट है आर्ष विवाह। आर्ष विवाह इस प्रकार के विवाह में विवाह का इच्छुक वर कन्या के पिता को एक गाय और एक बैल अथवा इनके दो जोड़े प्रदान करके विवाह करता है। याज्ञवल्क्य लिख का लिखते हैं कि दो गाय देकर जब कन्यादान किया जाए तब उसे आर्ष विवाह कहते हैं। मनु लिखते हैं, गाय और बैल का एक युग्म वर के द्वारा धर्म कार्य हेतु कन्या के लिए देकर विधिवत कन्यादान करना आर्ष विवाह कहा जाता है। आर्ष का संबंध ऋषि शब्द से है।
पीछे
जब कोई ऋषि किसी कन्या के पिता को गाय और बैल भेंट के रूप में देता था तो यह समझा, समझ लिया जाता था कि अब उसने विवाह करने का निश्चय कर लिया।
नहीं
गाय व बैल भेंट करना भारत जैसे देश में पशुधन के महत्व को प्रकट करता है। बैल को धर्म का धर्म का एवं गाय को पृथ्वी का प्रतीक माना गया है, जो कि विवाह की साक्षी के रूप में दिए जाते थे।
बिजी है बिजी है।
नेक्स्ट है प्राजा प्राजापत्य विवाह। प्राजापत्य विवाह भी ब्रह्मा विवाह के समान होता है। इसमें लड़की का पिता आदेश देते हुए कहता है कि तुम दोनों एक साथ रहकर आजीवन धर्म का आचरण करो।
क्लोज घुसना पड़ेगा भाई।
याज्ञवल्क्य कहते हैं कि इस प्रकार के विवाह से उत्पन्न संतान अपने वंश की बारह पीढ़ियों को पवित्र करने वाली होती है।
पीछे कोई देख ही नहीं रहा यार।
असुर विवाह। मनु का विचार है कि कन्या के परिवार वालों एवं कन्या को अपनी शक्ति के अनुसार धन देकर अपनी इच्छा से कन्या को ग्रहण करना असुर विवाह कहा जाता है। याज्ञवल्क्य एवं गौतम का विचार है, मत है कि अधिक धन देकर कन्या को ग्रहण करना असुर विवाह कहलाता है। कन्या मूल्य देकर संपन्न किए जाने वाले सभी विवाह असुर विवाह की श्रेणी में ही आते हैं। कन्या मूल्य देना कन्या का सम्मान करना है, साथ ही कन्या के परिवार को उसके चले जाने की क्षतिपूर्ति भी। नेक्स्ट है गांधर्व विवाह। मनु कहते हैं कन्या और वर की इच्छा से पारस्परिक स्नेह द्वारा काम और मैथुन युक्त भावों से जो विवाह किया जाता है उसे गंधर्व विवाह कहते हैं या गांधर्व विवाह। याज्ञवल्क्य पारस्परिक स्नेह द्वारा होने वाले विवाह को गांधर्व विवाह कहते हैं।
यार पीछे कोई है बोल रहे थे कि कहाँ लगा रखी है।
प्राचीन समय में गांधर्व नामक जाति द्वारा इस प्रकार के विवाह किए जाने के कारण ही ऐसे विवाहों का नाम गांधर्व विवाह रखा गया है। वर्तमान में हम इससे प्रेम विवाह के नाम या लव मैरिज के नाम से भी जानते हैं। वात्सल्य, वात्स्यायन ने अपने काम सूत्र में इससे एक आदर्श विवाह माना है। दुष्यंत का शकुंतला के साथ गंधर्व विवाह ही हुआ था, गांधर्व विवाह ही हुआ था। नेक्स्ट है राक्षस विवाह। मनु कहते हैं मारकर, अंग छेदन करके, घर को तोड़कर, हल्ला करती हुई, रोती हुई कन्या को बलात् हरण करके लाना राक्षस विवाह कहा जाता है। याज्ञवल्क्य ने लिखते हैं कि युद्ध में कन्या का अपहरण करके उसके साथ विवाह करना ही राक्षस विवाह है। इस प्रकार के विवाह उस समय अधिक होते थे जब युद्धों का महत्व था और स्त्री को युद्ध का पुरस्कार माना जाता था। महाभारत काल में इस प्रकार के विवाह के अनेक उदाहरण मिलते हैं। भीष्म ने काशी के राजा को पराजित किया और उसकी लड़की अंबा को अपने भाई विचित्र वीर्य के लिए उठा लिया। श्री कृष्ण का रुक्मणी एवं अर्जुन का सुभद्रा के साथ भी इस प्रकार का विवाह हुआ था। राक्षस विवाह में वर एवं वधु के पक्ष के बीच परस्पर मारपीट एवं लड़ाई झगड़ा होता था। इस प्रकार के विवाह क्षत्रियों में अधिक होने के कारण इसे छात्र विवाह भी कहा जाता है।
वन फोर्टी एट काउंट है भाई।
आजकल इस प्रकार के विवाह अपवाद के रूप में ही देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट है और लास्ट पॉइंट है पैशाच विवाह। मनु कहते हैं सोई हुई, उन्मत्त, घबराई हुई, मदिरा पान की हुई अथवा राह में जाती हुई लड़की के साथ बलपूर्वक कुकृत्य करने के बाद उससे विवाह करना पैशाच विवाह कहलाता है। इस प्रकार के विवाह को सबसे निकृष्ट कोटि का माना गया है, किंतु इस प्रकार के विवाह को लड़की का दोष न होने के कारण तथा कुमारी भंग हो जाने के बाद उससे सामाजिक बहिष्कार से बचाने एवं उसका सामाजिक सम्मान बनाए रखने के लिए ही स्वीकृति प्रदान की गई है। सत्यार्थ प्रकाश में ब्रह्मा विवाह को सर्वश्रेष्ठ, प्राजापत्य को मध्यम एवं आर्ष, असुर तथा गांधर्व को निम्न कोटि का बताया गया। राक्षस विवाह को तो अधम तथा पैशाच विवाह को महाभ्रष्ट माना गया। वर्तमान समय में हिंदू में ब्रह्मा, असुर, गांधर्व एवं कहीं के पैशाच विवाह प्रचलित हैं।
वन फोर्टी एट
दैव, आर्ष, प्राजापत्य एवं राक्षस विवाह पूर्णतः समाप्त हो चुके हैं।
ले मिनी मैप देख लिया कर भाई कहाँ से।
तो ये हुए विवाह के विभिन्न स्वरूप। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे prohibition of Hindu marriage, field of marriage selection अर्थात हिंदू विवाह के निषेध, विवाह साथी चुनने का क्षेत्र समाजशास्त्र में किस प्रकार से है उसका अध्ययन करेंगे। Thank you.